आज हम present indefinite tense का interrogative sentence बनाना सीखेंगे इसका structure है do does plus subject plus verb one plus object present indefinite tense के affirmative sentence में third person singular number के साथ s या is लगाते हैं लेकिन interrogative sentence के verb के साथ s या is नहीं लगाते हैं I और you को छोड़कर सभी singular number एक वचन के साथ does लगाएंगे बाकि सभी plural number बहुवचन और I, you के साथ do लगाएंगे तो चलिए हम sentence शुरू करते हैं क्या तुम चाई पीते हो? do you take tea? इसी तरह के sentence को अगर हम negative वे में बनाएंगे तो इस तरह से बनाएंगे क्या तुम चाई नहीं पीते हो? do you not take tea? या फिर don't you take tea? क्या राहूल स्कूल जाता है? does राहूल go to school? क्या राहूल स्कूल नहीं जाता है? does राहूल not go to school? या फिर क्या वे लोग इंग्लिश बोलते हैं? do they speak English? क्या वे लोग इंग्लिश नहीं बोलते हैं? do they not speak English? या फिर don't they speak English? क्या तुम्हारा भाई मुझे जानता है? does your brother know me? क्या तुम्हारा भाई मुझे नहीं जानता है? does your brother not know me? या फिर doesn't your brother know me? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें और इसे सब्सक्राइब करना मत भूले थेंक्स वर वाचिंग